नमस्कार सभी साथियों को स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, हिंदी व्याकरण का मॉडल पेपर नंबर 11 आज आपके लिए लेकर आया हूं, जो आपके REET प्री एग्जाम 2024, साथ ही REET मेंस 2024 और इसके अलावा फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और सीईटी की जो भर्ती है, इनके अलावा साथियों जिस भी भर्ती में आपके हिंदी व्याकरण के प्रश्न पूछे जाते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण 25 प्रश्न आपके लिए यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ, जो आपके लिए किसी भी भर्ती में बहुत ज़्यादा उपयोगी रहेंगे। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। प्रत्येक प्रश्न को बहुत ही विश्लेषित तरीके से हल करने वाले हैं। पहला प्रश्न देखें, देखिएगा प्रश्न नंबर एक को, प्रत्यय की दृष्टि से शुद्ध नहीं है। छोटा प्लस पन छुटपन, भूल प्लस अक्कड़ भुलक्कड़, एक प्लस हरा एक हरा, जीव प्लस एक जैविक। तो देखो, जब हम छोटा शब्द में पन प्रत्यय लगाते हैं तो शब्द क्या बन जाता है, छुटपन। जब हम भूल शब्द में अक्कड़ प्रत्यय लगाते हैं तो शब्द बन जाता है भुलक्कड़। देखो यहाँ भूल जो शब्द है इसमें तो बड़े ओ की मात्रा लग रही है, लेकिन यहाँ जो भुलक्कड़ में जो भू शब्द आता है इसमें छोटे ओ की मात्रा हो जाती है साथियों। और जीव शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द क्या बन जाता है, जैविक। पहला, दूसरा और चौथा विकल्प तो शुद्ध है, किंतु एक प्लस हरा एक हरा शब्द नहीं बनता है, शब्द क्या बनता है, एक हरा, ये शुद्ध शब्द होता है। अतः पहले प्रश्न में आपके तीसरा जो विकल्प है यह आपका बिल्कुल सही आंसर होगा साथियों। प्रश्न संख्या दो की ओर बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन सा शब्द उपसर्ग युक्त नहीं है? भरपेट, प्रतिदिन, अध्यक्ष और रसोई घर। तो देखो जो शब्द उपसर्ग युक्त नहीं है वो देखना है। अगर हम देखें तो अध्यक्ष जो शब्द है इसमें अधि उपसर्ग लगा हुआ है, प्रतिदिन में प्रति उपसर्ग लगा हुआ है। अब भरपेट या रसोई घर, तो मित्रों अगर हम देखें तो रसोई घर जो शब्द है ये बना है रसोई प्लस घर, ये संयोग से बना है, इसमें कोई भी उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। दूसरे प्रश्न में आपके चौथा विकल्प सही आंसर होगा। आगे हम प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ेंगे। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं, हाथ से लिखा हुआ वाक्य में समास है, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव और क्रमधारय। तो इस प्रकार से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। देखो हाथ से लिखा हुआ, इसका सामसिक पद क्या, साम, समास शब्द क्या बनेगा, हस्तलिखित। क्या बनेगा साथियों, हस्तलिखित, बराबर हाथ से लिखा हुआ या हाथ के द्वारा लिखा हुआ। तो कर्ता ने कर्म को करण से, से या के द्वारा, तो मतलब यहाँ पर ये करण तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। किसका उदाहरण है ये? करण तत्पुरुष का। अब यहाँ करण तत्पुरुष नहीं दे रखा है, किंतु क्या दे रखा है? तत्पुरुष दे रखा है। अतः आपके तीसरा जो प्रश्न है इसमें पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न देख लेंगे। अच्छा लगे वीडियो, वीडियो को लाइक करके जाइएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा साथियों। देखो प्ले स्टोर पर हमारा ऐप भी उपलब्ध है study with PN Lodha के नाम से। वहाँ पर REET प्री 2000 के लिए एक कोर्स लॉन्च कर रखा है, लेवल एक के लिए भी, लेवल दो के लिए भी। मैंने ऐप का डाउनलोड लिंक कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो साथियों। प्रश्न संख्या चार है, दादी कहानी सुनाएगी, वाक्य का क्रमवाच्य परिवर्तन कीजिए। पहला है दादी से कहानी नहीं सुनाई जाती, दूसरा है दादी द्वारा कहानी सुनाई गई, तीसरा है दादी ने कहानी सुनाई और चौथा है दादी द्वारा कहानी सुनाई जाएगी। तो देखो एक वाक्य क्या है, ये वाक्य लिखा हुआ है दादी कहानी सुनाएगी। ये जो वाक्य है ये किसका उदाहरण है? कर्तृवाच्य का ये उदाहरण है और इसको हमें कर्मवाच्य में बदलना है तो इसका कर्मवाच्य में परिवर्तन करने पर क्या बनेगा? दादी द्वारा कहानी सुनाई जाएगी। जो चौथा विकल्प है आपके प्रश्न संख्या चार का बिल्कुल सही आंसर है। देखो अगर इसको हमें भाववाच्य में बदलना होता तो फिर इसका भाववाच्य क्या बनता? दादी से कहानी नहीं सुनाई जाती, ये बनता। ठीक है, प्रश्न संख्या पांच की ओर बढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पांच है, सोहन मकान में काम करता हो वाक्य काल की दृष्टि से है कैसा? सामान्य वर्तमान काल, संभाव्य वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल या अपूर्ण वर्तमान काल। तो अपूर्ण वर्तमान काल का मतलब हुआ जो क्रिया वर्तमान में जारी हो। तो सोहन मकान में काम करता हो, करता हो मतलब यहाँ पर हमें संदेह है, तो संदेह है तो फिर ये संदिग्ध वर्तमान काल के अंतर्गत चला जाएगा और संभावना रहती तो संभाव्य वर्तमान काल में ये चला जाता। प्रश्न संख्या पाँच में तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा साथियों। प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ेंगे, देखेंगे प्रश्न नंबर छह को। छठा प्रश्न है, जनता, वर्षा, हवा और आग, ऐसे शब्द वचन की दृष्टि से किसमें आएंगे? एक वचन में, द्विवचन में, बहुवचन में या इनमें से सभी में? तो देखो चार शब्द दे रखे हैं, एक तो जनता है, एक वर्षा है, एक हवा है और एक आग है। ये चारों शब्द साथियों हमेशा कौन से वचन में आते हैं? एक वचन में आते हैं हिंदी व्याकरण के अंतर्गत। बिल्कुल इन शब्दों को याद रखना है, अलग-अलग एग्जाम्स में इनको कई बार पूछा जा चुका है। तो छठे प्रश्न में आपके फिर पहला विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर सात को देखेंगे। प्रश्न नंबर सात है, निम्न में से विकारी शब्द है जिसमें संधि हुई है। देखो प्रश्न पूछने का तरीका सम, देखो आप, प्रतिदिन, खेत, रमेश और जल। अब यहाँ पर आपको दो चीजें देखनी है, एक तो विकारी शब्द भी होना चाहिए और उसमें संधि भी होना चाहिए। तो जल शब्द में क्या कोई संधि है? जी नहीं, जल एक मूल शब्द है। खेत शब्द एक मूल शब्द है। प्रति प्लस दिन, इसमें कोई संधि थोड़ी हो रही है, इसमें तो सिर्फ उपसर्ग लगा हुआ है, आगे परिवर्तन थोड़ी हो रहा है। मित्रों ओनली ये जो रमेश शब्द है इसमें संधि हो रही है और रमेश एक संज्ञा शब्द है और संज्ञा शब्द किसके अंतर्गत आता है? विकारी शब्दों के अंतर्गत आता है। तो रमेश का संधि विच्छेद क्या होगा? रमा प्लस ईश, मतलब दो टॉपिक से मिलाकर के एक प्रश्न ऐसे बनाया जाता है। तो प्रश्न संख्या सात में आपके तीसरा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न संख्या आठ की ओर बढ़ेंगे। आठवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आठ है आपके, अनाथालय शब्द में कौन सा समास होगा? शब्द कौन सा दे रखा है? अनाथालय। कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या संबंध तत्पुरुष। तो देखो अनाथालय का समास विग्रह करके देखते हैं, इसका होगा अनाथों के लिए आलय, अनाथों के लिए आलय। यहाँ पर एक शब्द आ रहा है के लिए, तो के लिए शब्द कौन से तत्पुरुष समास के अंतर्गत आएगा? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो मतलब अनाथों के लिए आलय, संप्रदान के लिए, तो कारक चिन्ह के लिए है संप्रदान का, अर्थात अनाथालय जो शब्द है इसमें कौन सा समास होगा? संप्रदान तत्पुरुष समास होगा। प्रश्न संख्या आठ में तीसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ेंगे, तो चलिए नौवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर नौ है, निम्न में से संज्ञा से बना विशेषण है, घुमक्कड़ है, अड़ियल है, सड़ियल है या ईर्ष्यावान है। तो संज्ञा जो पहले आप ये देखो कि मूल शब्द संज्ञा होना चाहिए और फिर उससे विशेषण बन रहा हो। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या नौ का आंसर देखें तो मित्रों जो चौथा विकल्प है यह है ईर्ष्यावान। ईर्ष्यावान में ईर्ष्या यहाँ पर मूल शब्द है। अब ईर्ष्या शब्द क्या है? एक भाववाचक संज्ञा है। क्या है? भाववाचक संज्ञा शब्द है ये। और जब हम इसमें वान प्रत्यय लगा देते हैं तो ये ईर्ष्यावान शब्द बन जाता है विशेषण, मतलब ये भाववाचक संज्ञा से किसमें बदल गया? विशेषण में। तो मित्रों अतः प्रश्न संख्या नौ में जो चौथा विकल्प रहेगा नौवें प्रश्न का आपके सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या दस की ओर। दसवां प्रश्न देख लेते हैं, किस विकल्प में क्रिया अपूर्ण वर्तमान काल में है? रेखा पुस्तक पढ़ती है, मोहन किताब पढ़ रहा है, गीता बाजार जाकर कपड़े खरीदती है और ऐसा लगता है आज बारिश होगी। तो देखो ऐसा लगता है आज बारिश होगी, ये तो भूतकाल में चला, भूतकाल क्या सॉरी भविष्यकाल में चला गया। गीता बाजार जाकर कपड़े खरीदती है, खरीदती है लेकिन खरीद रही है, अगर ऐसा होता तो वो अपूर्ण में जाता। मोहन किताब पढ़ रहा है, मतलब जिसमें क्रिया वर्तमान में भी जारी हो उसको कहा जाता है अपूर्ण वर्तमान काल। और मोहन किताब पढ़ रहा है मतलब क्रिया वर्तमान में जारी है, अतः यह अपूर्ण वर्तमान काल का उदाहरण होगा। तो दसवें प्रश्न में फिर दूसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न संख्या ग्यारह की ओर बढ़ेंगे। ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं। स्व उपसर्ग का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है? स्वार्थ, स्वयंवर, स्वाधीन और स्वधर्म। तो देखो स्व उपसर्ग किसमें नहीं लगा हुआ है? स्वधर्म शब्द देखे तो स्व प्लस धर्म बराबर शब्द क्या बन जाएगा? स्वधर्म। स्व उपसर्ग लगा हुआ है। स्वाधीन शब्द देखे तो स्वाधीन का विच्छेद होगा स्व प्लस अधीन, स्व प्लस अधीन बराबर शब्द क्या बनेगा? स्वाधीन। इसमें भी स्व उपसर्ग है। स्वार्थ का विच्छेद करें स्व प्लस अर्थ बराबर शब्द बनेगा स्वार्थ। तो स्वार्थ, स्वाधीन और स्वधर्म में तो स्व उपसर्ग है, किंतु स्वयंवर जो शब्द है ये बन रहा है स्वयं प्लस वर। तो स्वयं तो इसमें आगे लगा हुआ है, स्व थोड़ी लगा हुआ है, इस वजह से ग्यारहवां जो प्रश्न है इसमें दूसरा विकल्प है स्वयंवर, इसमें स्व उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। अतः ग्यारहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका आंसर है। प्रश्न संख्या बारह की ओर बढ़ेंगे। बारहवां प्रश्न है, अशुद्ध विकल्प का चयन कीजिए। कुंती प्लस ए कौन्तेय, रघु प्लस ए राघव, कुमार प्लस ए कौमार्य, धन प्लस इक धनिक। तो देखो अशुद्ध विकल्प देखना है। धन शब्द में जब हम इक प्रत्यय जोड़ते हैं तो धनिक शुद्ध होता है। अगर आप कहोगे कि इक प्रत्यय के कारण ये धानिक हो जाएगा तो गलत है, क्योंकि धानिक कोई शब्द नहीं होता, शुद्ध शब्द होता है धनिक। ठीक है, रघु में अ प्रत्यय जुड़ने पर शब्द बन जाएगा राघव, और कुंती में ए प्रत्यय जोड़ने पर शब्द बन जाएगा कौन्तेय। किंतु कौमार्य जो शब्द है ये बनता है मित्रों, कुमार शब्द में जब आप ये प्रत्यय लगाते हो तो शब्द बनता है कौमार्य। यहाँ अ प्रत्यय लगा हुआ है, इस वजह से ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो बारहवें प्रश्न में आपके तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न संख्या तेरह की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा तेरहवें प्रश्न को, सभी शब्द शुद्ध है किसमें? भगीरथ, केकई, मुमूर्ष, अहोरात्रि, तदनुकूल, अहल्या, पड़ोसी, रुपया, क्षिति, ज्योत्सना, अपराह्न, प्रज्वलित। तो इनमें से कौन से विकल्प के सभी शब्द जो है शुद्ध है वो देखना है। तेरहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखो जो चौथा विकल्प है इसमें तीनों ही शब्द शुद्ध है, ज्योत्सना, अपराह्न और प्रज्वलित, इस प्रकार से ही इनको लिखा जाता है। तेरहवें प्रश्न में आपके चौथा विकल्प बिल्कुल सही आंसर होगा। अब हम प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ेंगे। चौदहवां प्रश्न देख लेते हैं। संज्ञा आश्रित उपवाक्य है। रमा ने कहा कि आज बरसात होगी, यह वही लड़का है जिसने चोरी की थी, जैसी करनी वैसी भरनी, और जब आप आओ तब मुझे बता देना। तो संज्ञा आश्रित उपवाक्य प्रश्न नंबर चौदह में पूछा जा रहा है। भाई देखो, मिश्र वाक्य जो होता है ना, इसके तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? तीन। इसमें से एक भेद होता है आपके संज्ञा आश्रित उपवाक्य, और संज्ञा आश्रित उपवाक्य पहचानने के लिए अगर मिश्र वाक्य है और बीच में की लगा हुआ है, सामान्य तौर पर की शब्द का ही प्रयोग होता है संज्ञा आश्रित उपवाक्यों में। तो मित्रों कहाँ लगा हुआ है की शब्द? पहले विकल्प में। रमा ने कहा कि आज बरसात होगी, बिल्कुल ये संज्ञा आश्रित उपवाक्य का उदाहरण है। प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे, पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। रोगी ने दवा पी लेकिन उसे चक्कर आ गए, यह वाक्य है। सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है और आज्ञावाचक वाक्य है। तो देखो सरल तो होगा नहीं, क्योंकि रोगी ने दवा पी लेकिन उसे चक्कर आ गए, दो अलग अलग वाक्य हो रहे। आज्ञावाचक आज्ञा नहीं दी जा रही है, ये भी गलत। मिश्र या संयुक्त, तो किंतु देखो साथियों प्रश्न नंबर पंद्रह में अगर हम देखें लेकिन से वाक्य जुड़ा होने पर वाक्य किसमें चला जाता है? संयुक्त वाक्य में चला जाता है। पंद्रहवां प्रश्न में जो आपके तीसरा विकल्प है यही आपका सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न है, नीला आकाश अति स्वच्छ है, वाक्य में अशुद्धि है। संज्ञा संबंधी, विशेषण संबंधी, सर्वनाम संबंधी और क्रिया संबंधी। अब विकल्पों को देखते हुए आंसर देना है। अति स्वच्छ नीला आकाश, दो जगह आपको अशुद्धियां दिख सकती है, किंतु दिए गए जो विकल्प है उसके आधार पर आपको देखना है। तो भाई आकाश कैसा होता है मित्रों? नीला होता है, तो आकाश अति स्वच्छ हो, होना चाहिए। ये जो नीला शब्द दे रखा है फिर ये क्या है? एक्स्ट्रा है, ये गलत है। तो नीला शब्द क्या एक विशेषण शब्द है, अतः इसमें विशेषण संबंधी अशुद्धि है। सोलहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ेंगे। चलिए सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन से विकल्प में लोकोक्ति नहीं है? काला अक्षर भैंस बराबर, दुविधा में दोनों गए, माया मिली न राम, अंधी पीसे कुत्ता खाए और कागज की नाव होना। तो देखो आपको मैं एक चीज बताता हूँ कि, कि जो लोकोक्ति और मुहावरे होते हैं, इसमें अगर आपको मुहावरा देखना हो ना तो सबसे बाद में मुहावरा जो खत्म होता है वहां पर एक शब्द आता है ना, जैसे कागज की नाव हो ना, आ रहा है ना इसमें भी बिल्कुल ये ना जो शब्द है 95% से भी ज़्यादा मुहावरों में आपको पीछे ना शब्द देखने को मिल जाएगा और लोकोक्तियों में ऐसे देखने को नहीं मिलता है। तो अंधी पीसे कुत्ता खाए, दुविधा में दोनों गए, ये वाला और काला अक्षर भैंस बराबर, ये तीनों ही लोकोक्तियां हैं, किंतु यहाँ पर कागज की नाव होना ये क्या है साथियों? लोकोक्ति नहीं है। तो सत्रहवें प्रश्न में फिर चौथा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न संख्या अट्ठारह की ओर बढ़ेंगे साथियों। अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं।
हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है बहुत तेज दौड़ना, बहुत ऊंचा उठना, हवा में उड़ जाना और बहुत प्रतिष्ठित होना। तो देखो मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में भी बताया था कि मुहावरों की पहचान कैसे करनी है। ये ना शब्द होता है सबसे बाद में आ रहा है ना, सभी में जो चारों ही विकल्प में आ रहा है, चा-, क्योंकि चारों ही क्या है, मुहावरे हैं। तो बहुत तेज दौड़ना, हवा में उड़ जाना, बहुत ऊंचा उठना और बहुत प्रतिष्ठित होना, ये जो है मुहावरे का जो अर्थ है हवा से बातें करना। ये करना जो शब्द है हवा से बातें करना, ये बहुत ऊंचा उठना, इसका सटीक अर्थ होता है साथियों। अठारहवें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न संख्या 19 की ओर बढ़ेंगे। उन्नीसवां प्रश्न है, संज्ञा संबंधी पदबंध है, मैं उसे कामचोर कहता हूँ, शेर की तरह दहाड़ने वाले आज तुम चुप क्यों हो, मोहन का भाई सोहन बहुत सोता है और तकदीर का मारा मैं आज यहाँ पहुँच गया। तो इनमें से संज्ञा संबंधी पदबंध देखना है। पदबंध के भी प्रश्न आपके पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो देखो अगर हम बात करें तो संज्ञा संबंधी पदबंध का उदाहरण कौन सा है? मोहन का भाई सोहन बहुत सोता है। ये सोहन पे मार्क हो रहा है ना, तो मित्रों सोहन के एक संज्ञा शब्द है, बिल्कुल ये संज्ञा पदबंध का उदाहरण है। उन्नीसवें प्रश्न में तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 20 को देखेंगे। बीसवां प्रश्न है, किस शब्द का बहुवचन नहीं बनेगा? कविताएं, कविता, कपड़ा, आंसू और बात। तो देखो बात, बात एक वचन शब्द है, इसका बहुवचन क्या बनेगा? बात का बातें बन जाएगा, ठीक है। कपड़ा का कपड़े, इसका भी बन रहा है। कविता का कविताएं, इसका भी बन रहा है। किंतु आंसू जो शब्द है इसका बहुवचन नहीं बनेगा साथियों। प्रश्न नंबर 20 में तीसरा विकल्प आपका आंसर होगा। 21 की ओर बढ़ेंगे। इक्कीसवां प्रश्न क्या है? अव्ययी भाव समास का उदाहरण है मारामारी और यथार्थ, जीवन भर और सप्ताह, समक्ष और कन्यादान, प्रतिक्षण और पंजाब। तो देखो यहाँ प्रतिक्षण तो अव्ययीभाव है किंतु पंजाब नहीं है, समक्ष अव्ययीभाव है किंतु कन्यादान नहीं है, जीवन भर ये आपके अव्ययीभाव में नहीं आएगा। फिर सप्ताह है, जीवन भर, सॉरी जीवन भर तो अव्ययीभाव में आ जाएगा, सप्ताह नहीं आएगा। और मारामारी और यथार्थ, मित्रों ये दोनों ही इसमें तो भाई पुनरावृत्ति हो रही है, और यथार्थ ये दोनों ही जो शब्द है ये अव्ययीभाव समास के उदाहरण है। 21 में पहला विकल्प आपका आंसर होगा। 22 की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 22 है, इनमें से कौन सा संधि शब्द सही है? समाज प्लस एक सामाजिक, कवि प्लस इंद्र कविंद्र, दिक प्लस नाग दिंगनाग, राम प्लस ईश रमेश। तो देखो समाज प्लस एक नहीं होता है, समाज प्लस इक होता है, तो ये गलत। कवि प्लस इंद्र ये तो सही है, लेकिन ई प्लस ई से बड़ी ई की मात्रा हो जाएगी ना, और ये कविंद्र में तो छोटी ई की लग रही है, तो ये भी गलत हो गया। दिग प्लस नाग दिंगनाग, ये बिल्कुल सही है। राम प्लस ईश नहीं होगा, बल्कि शब्द क्या बनेगा? रमा प्लस ईश बराबर शब्द बनेगा रमेश, तो ये भी गलत हो गया। अतः 22 में आपके जो तीसरा विकल्प है यही आपका आंसर है साथियों। 23 की ओर बढ़ते हैं, तेईसवां प्रश्न है, कौन सा शब्द समूह कमल का पर्यायवाची है? अंब, उदक, सलील, विशिक, ईशु, आशगु, अवनी, श्रोणी, मोदिनी, नलीन, ताम्र, शतदल। तो कमल का पर्यायवाची शब्द आपको देखना है 23 में। मित्रों 23 में जो नलीन शब्द है, जो ताम्र शब्द है, जो शतदल शब्द है, ये तीनों ही किसके पर्यायवाची है? कमल के पर्यायवाची है। चौथा विकल्प आपके 23 का सही आंसर है। सेकंड लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अभी तक भी वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर करके जाइएगा साथियों। 24, निम्न में से सही विलोम युग्म कौन सा है? कुपुत्र का कुशल, आकाश का अंबर, जीत का विजय और उन्नत का अवनत। तो देखो कुपुत्र का तो सुपुत्र होगा, आकाश का पाताल होगा, जीत जीत का यहाँ पर हार होगा, ये तीनों ही गलत है। उन्नत का उन्नत ये सही है साथियों। तो चौथा विकल्प 24 का सही आंसर है। अब आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं। 25 में क्या है आपके? महात्मा शब्द में समास है, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, क्रमधारय समास या द्विगु समास। तो महात्मा जो शब्द है इसका समास विग्रह अगर हम करें तो इसका समास विग्रह क्या होगा? महान है जो आत्मा, महान है जो आत्मा बराबर शब्द क्या बनेगा? महात्मा। तो यहाँ पर विशेषता बताई जा रही है, अतः विशेषता किसमें बताई जाती है? क्रमधारय में। तो ये क्रमधारय का उदाहरण है। 25 में थर्ड विकल्प आपका आंसर है। ये आपके हिंदी व्याकरण का पेपर नंबर 11 कंप्लीट होता है। मिलेंगे साथियों कल अगले वीडियो में।